एक सवाल और आप सबका स्वागत है इस बहुती खास शो पे जामा के मुलाकात कराएंगे ठीके एक मिनट एक मिनट रुकिए लई यह क्या है भगवान कहते हैं उनके डमरू का टूटा हुआ मन का यह कहते हैं इनकी प्रॉपर्टी भगवान कहते हैं मंदिर बनाओ और यह कहते हैं मंदिर हटाओ अब हम किसकी सुने भगवान की या इनकी जब पीला हेलमेट पहन के यह पर्चे बांट रहे थे देखिए देखिए पहले कहा बगवान लापता हैं उसके बाद कहा बगवान फ्रॉड हैं कल को ये भी कह सकते हैं बगवान मर गए है बिटा तुम चाहते क्या हो एक ऐसी दुनिया जहां बगवान हो ही न तुम्हें अंदाजा है इंसानों के दुखों का खाने के लिए रोटी नहीं है सर के उपर चट नहीं है बात करने के लिए दोस्त नहीं है लोगों के पास रोजाना कितने लोग आत्म हत्या करते हैं मालो में तुम्हें नसे काट लेते हैं पंके से लटक कर मर जाते हैं क्यों क्योंकि उनके पास उम्मीद नहीं है अगर बागा बानने से उनको जिन्दगी जीने की उम्मीद बनती है तो तुम कौन होते हो उनसे उनकी उम्मीद छीनने वाले और अगर तुम लोगों से उनका भगवान छीनी लेना चाहते हो तो ये बताओ कि उसके बदले में तुम उन्हें क्या दोगे नहीं हमेशा ये बोलते रहते हैं ना रॉंग नंबर रॉंग नंबर तो आज हम सब को बताईए यहाँ पर कि राइट नंबर क्या है आप बिल्कुल ठीक बोलता है तब हस्वी जी एक टेम था जब हमरे पास भी खाय के लिए रोटी नहीं थी रहे खातर घर नहीं था बहुत है रोटा था क्योंके कौनों दोस्ट भी नहीं था न वो बकत हमरा एक है सहारा था भगवान रोज लगता था कल बाइतार होगा भगवान कौनों रास्ता निकालेगा हम मानता हूं कि बगवान में विस्वास रखे से उमीद मिलता है तकलीव से जुजे खातर हिम्मत मिलता है ताकत मिलता है लेकिन हमरे एक ठुसा वहाल है का उन से बगवान पे विस्वास करें आप लोग बुलता है एक बगवान है हम बुलता है नहीं दूई बगवान है एक जॉन हम सबका बनाया और एक जेका तुम लोग बनाया जोटा गूस लेता है जोटे वादे करता है अमीरों को जल्दी मिलता है गरीवों को लेन में खड़ा करता है तारीब से खुस होता है बात बात पे डराता है हमरा रेट नमबर बहुत है सिंपल है जोन भगवान हम सबका बनाया उपे बिस्वास करो और जेका तुम लोग बनाया हूँ डुपलिकेट गाड को अटाई दो आप हमारे भगवान को हाथ लगाएंगे और हम चुपचाप बैठे रहेंगे वेटा हमें अपने भगवान की रक्षा करना आता है तुम करेगा रच्छा भगवान का तुम अggल आज को नुकी आपना खुदागा रक्षा करने की कूसिस किया और हमरा दोस्च चला गया वसी रहे गावा है उकर जूता अपने भगवान की रख्षा करना बंद करो नहीं तो यह गोला पर इंसान नहीं सिरु जूता रह जाए एक मुसल्मान पमफोडे और एक हिंदू गुरू यहां बैठ कर तुम्हारा लेक्चर सुने कावन हिंदू कावन मुसल्मान थपा किदर ढिखाओ इपरक भगवान नहीं तुम लोग बनाया और यहीं गोला का सबसे डेंजर रांग नमबर सबसे खतरनाक रांग नमबर इससे लोग मरता है अलग होता है यही रांग नमबर तुम जग्गु का बिरहन मा ठोक दिया और अलग कर दिया सरफरास रांग नमबर कौन सा रांग नमबर कि सरफरास दोखा देगा मुसल्मान धोका देता है काउन बोलत तो उसने दोखा दि इसमें जूट क्या है? एक मिनिट? नहीं, एक मिनिट, देखिये? एक मिनिट, आप रुकिये. तो तुम यह कहना चाहते हो, कि सरफराज को लेके जो भविश्यवानी मैंने की थी, वो जूटी थी. आई यही तो कह रहा हूं. तो साबित करो. तो साबित करो कि मेरी भविश्यवानी जूटी थी, और ना साबित कर पाए, तो मेरे चरणों में गर कर यहां माफी मांगो, और सब के सामने सुईकार करो, कि तुमने मुझ पर जूटा लांचन लगाया है. और साबित कर दिया, तो? पीके नहीं. तो बेटा, यह तुम्हारा. सरत मन्जूर है. जरा, यह कैमरे जो है, वो जगद जननी की तरफ घुमाईए. जगद जननी, हम उम्मीद करते हैं. आप हमारे सारे सवालों का जवाब सच-सच देंगी. बिल्जिम में आपको एक पाकिस्थानी लड़के से प्यार हो गया था. सच या जूट. यहां मेरी परसनल लाइफ क्यो डिसकास हुई जा रही है? शुकरवार को तीन बचकर एक्कीस मिनट पर हमने भविष्यवानी की थी, यह लड़का आपको दोखा देगा. और अगले दिन, आप मैरिज रजिस्टरार के ऑफिस में गई थी. लेकिन यह लड़का नहीं आया था. सच या जूट. हाँ, वो नहीं आया था, किन्यू प्लीज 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 नहीं सब का बताओ कि उदिन का हुआ था. प्लीज बस एक बार, हमरी खादर. मैं मैरिज रजिस्टरार के ऑफिस में थी और चिट्टी आया. सर पराज लेकर आया था? नहीं. एक बच्चे के हाथ भीजी थी. कौनो नाम लिखा था? नहीं. तुमका कैसे पता कि वह सर पराज की चिट्टी है? हो सकत है कि वह का उन्हों और लड़की के लिए हो. वहां का उन्हों और लड़की नहीं थी का? एक थी ना. जे करे पास बिल्ली थी. और वो तुमका बिल्ली थमाए दी थी, पकड़े खातिर. बच्चा जौन चिट्टी लेकर आया था, तुमका पहिजानता था. नहीं. तुम उका पहिजानता था. नहीं. फिर वह का इसे पता कि चिट्टी तुमको देना है? वह सकत है वह का बोला गया हुआ कि जे करे पास बिल्ली है, वह को ए लेटर दे देना. वह तुमको लेटर दिया, तुम पढ़ा, पाके तुम सरपरास को फोन में नहीं किया. किया फोन सरपरास को? क्योंकि तपस्पी जी तुमरे बिरेन मा रांग नंबर ठोकतिया था, कि मुसल्मान दोका देता है. सरपरास तुमका दोका नहीं दिया था, चगो. क्या रहा है भई, यह कुता, विल्ली, मतलब आप कोई भी कहानी घड़ता जाएंगे, और आम यहां बैठकर सुनते रहेंगे आपकी बाते हैं. एक मिरिक, एक मिरिक, सच क्या है में सी शो पर पता कर सके, जागो, फोन निखालो, सरपरास को फोन अगाओ. कमा जागो आएंगे अगाओ. वीजूहला फ्रेटफाराइब खीजू कर नचम्हाल डरीजून करें चून चाहँ जीजूजू ещё व है मैं नियून कर देचा है ने ने अटाउन गीड़ा भाट विश्टेम्स सार्फराइस यूसफ कर वीजा है लता हमानला पार्कासा के बाता है इमेल एक्रवेस्ट आपकिस्तान अबसे अपकिसान आपकिसान जाना सकता है हलो, आपके यह एक लाहोर से स्टूडन काम करते थे, सरफराज यूसुफ आपका नाम जगु है हलो, आपका नाम जगु है हाँ, आपको कैसे बता? अब फोन आगे जी, वो दिल्ली बाली लड़की का फोन आ गया पराज, जगु का फोन आ गया सेयर साम, जल्दी आईए जगु का फोन आ गया इंडिया से फोन आ गया, जल्दी करें, जल्दी जल्दी आईए मुहतरमा, सरफराज यूसुफ रोज़ाना सुबा नौ बजे हमें लाहोर से फोन करते हैं और बेंतहा शराफत के साथ सिर्फ एक सवाल पूछते हैं कि मेरे लिए इंडिया से किसी जगु का फोन आया हम उन्हें ना कह देते हैं और वो फोन रख देते हैं पागल कर दिया है आप ठहरें, हम आपकी बात कराते हैं हलो जनाब सर्फराज यूसुफ जी सलाम अलेकम आप कहां से बोल रहे हैं जी मैं लाहोर से क्यों इस वक्त आप कहां से बोल रहे हैं जी मैं मैं अपने घर पे हो, क्यों आपके आस पास कोई कुरसी या बेंच है अगर है तो प्लीज बैच जाएं आपको जटका लगने वाला है गिर जाएंगे माफ केज़ेगा मैं कुछ समझा ने आपके लिए देली से फोन है प्लीजे, बात कीज़े हलो हलो सर्फराज चकुख हलो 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 जो कुख सब खैरियत तो है हलो तुम्हे थे पारेश रजिस्ट्रार के ओफिसमे हाँ है थान लेकिन तुम मासे जा चुकी थी वोट क्यू नहीं किया क्या करता तुम्हारा कात मिला था तुम्हें लिखा था था मुझे कॉंटाक मत करना मुझे पदा था कि तुम्हारी फैमली का बत्रशार दुम्हें तुम्हें पता नहीं क्यो मजे अशा लगता था जगू कि हेक नहीं तुम्हें सरूर कॉंटाक करने के कोशिश करोगी मुझे मुझे लगा दिया यार्चक को फोन कटने में क्या करती तुम्हारा रॉंग नम्मर था मेरे पास अभी अभी एक तोस्ते राइक नमर मेला आपको तुम्हार स्थाइक था लूगा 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 स्टिर्ण कर दो झाल